प्रदेश सरकारद्वारा चलाए जा रहे जन्मंच कारिक्रम के तहट प्रदेश का दस्वा जन्मंच नूरपूर की भड़वार पंचायत में मनाया गया। जादातार शिकायत ने बिजली, पानी और सडक सुईधा को लेकर सामने आई। बारिश के बावजूद काफी संख्या में लोग इस जन्मंच कारिकर में पहुंचे। स्थानिय विदायक राकेश पठानिया ने मंतरी के समक्ष नूरपूर में ओद्योगी क्षेतर खोलने की मांग भी की। जिस पर मंतरी ने तुरंत खामी भरते हुए आशवाशन दिया है कि जब भी परदेश में इंडर्स्ट्रिल मीट होगी तो नूरपूर क्षेतर को सबसे पहले प्रात्मिकताद दी जाएगी। अपने संबोधन के दौरान विकरम ठाकुर ने कहा कि जन्मंच परदेश सरकार का चलाया गया ऐसा कारिकरम है जिसकी प्रशंसा परदान मंतरी ने भी अपने दौरे के दौरान की थी। उन्होंने कहा कि इस कारिकरम को देश के अन्य राज्य भी अपना रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये एक ऐसा कारिकरम है जिसमें हर एक इनसान की आवाज जहां विभाग में नहीं सुनी जाती है वो इस जन्मंच में सुनी जाती है और उसे प्रात्मिकता के तोर पर खल किया जाता है। उन्होंने सभी विभागों के अधिकारियों से जन्मच में उठाई गई समस्याओं को हलके मन ना लेने की बात कही और शिग्र हल करने के निर्देश भी दिये। मेरे को बेजा गया है जन्मच के माधियम से जन्मच एक ऐसा कायकरों है जिस कायकरों के माधियम से आम व्यक्ति की बात अंतिन व्यक्ति की बात जो हो सुनी जाती है। और मेरा जो हमारे यहां हेड ऑफ दिपार्टमेंट बेंजी है मेरा उनसे भी निवेदन है कि जन्मच में कही गई बातों को हलका ना ले। जहां जो मी विषय आता है उस विषय के उपर हम गहन चंतन करें गहन विचाय करें और यहां पर तो विधायक अमारी पार्टी के हैं और जो दिशानर्देश देते हैं और जो यहां पे लोग आते हैं जो उनके कामों का दिशान रदेश आपको दिया जाता है मैं पूरन आशा करता हूँ कि उन्हें समस्याओं का निवारण होगा और पिछले एक वर्ष से जन्मत कारकरम का पूरे हिमाचन परदेश में ही नहीं बाकी परदेश भी इसका हम सर्म करना चाहते हैं बाकी परदेशों को भी ऐसा लगता है कि जन्मत कारकरम जो कि हमाचन परदेश की सकार ने आदमी इसलिए जैरम ठाकों जी ने चलाया है बहुत ही महत्वपुरा और और अफेक्टिव कारकरम है इसलिए मेरे यहां पर जो भाई और बहर आए हैं मेरा उसे डिवेजर हैं कि वो अपने गाउं में जाकर अपने गाउं में जाकर अपनी पंचायक में जाकर जिनको जिनकी बात को कोई नहीं सुनता उनको जिनुन बताएं कि आप एक्षेत्रों के अंदर जन्मन कारक्रम हो रहे हैं और इसके मादम से जो भी कौईन की समस्या है उसको समस्या का हम समाधार कर रहे हैं